चलिए बनाते हैं fancy dress के लिए pocket pine यहां हमें चाहिए तीन काले tinted paper मैंने यहां एक sheet लिया है और उसे half two parts में cut करके लिया है यहां मैंने white color के white fabric paint से lining निकाली है हमें pocket pine के काटे मतलब quills बनाने हैं तो उसके लिए हमें यह lining बहुत ज़रूरी है अब हम cutter एकदम sharp cutter लेके zigzag shape में cut करने वाले हैं हमें quills चाहिए इसलिए हम एकदम बारिक से zigzag cut करने वाले हैं बच्चे के back के size के हिसाब से यह से मैं quills के set cut करके रखे हैं अभी यह हम सब set एक cardboard या फिर box board के पीछे black paper लगाके एक एक करके यह सब set लगाएंगे stick करते समय हम सब paint के हुए layer नीचे डालने आले हैं ऐसे ultra chip काएंगे तो हमारे skills अच्छे से खड़े रह सके पहनने के बाद दिखने में अच्छा रिखेगा पहनने के लिए हम इसे school bag की तरह belt लगाएंगे तो बच्चे को हम अच्छे से पहना सेके market के ready made mask के तरह मैंने यह mask बना के लिया है और इसे elastic sticker कर दिया फुल ब्लैक शर्ट, ब्लैक पैंट, ब्लैक हैंग लोज और ब्लैक सॉक्स के साथ रेडी करके हमारा पॉक्य पैंडरी हो गया है ट्रेपरी बनाने के लिए मुझे पूरे दो गंटे लगे कर दो